NCERT history class ninth chapter two Russia revolution, socialism in Europe the Russia revolution, ये उसका पार्ट टू है। अब Russia Revolution के बारे में स्टार्ट होगा। यूरोप में जहाँ पर सब सब सबसे कम इंडस्ट्रियल जगह थी, जहाँ पे सबसे ज़्यादा इंडस्ट्री कम थी, उनमें से यहाँ पर ये जो पड़ला है, ये जो काम है, यहाँ उल्टा हो गया। सोशलिस्ट जो हैं उन्होंने गवर्नमेंट को मतलब अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस सौ सत्रह में, अक्टूबर उन्नीस सौ सत्रह में सोशलिस्ट लोगों ने Russia को अपने कंट्रोल में कर लिया था, Russia की गवर्नमेंट। और जो मोनार्की मतलब जो एक तंत्र है, जहाँ पर मतलब एक ही एक ही शासन चलता है, वहाँ पर मोनार्की को गिरा दिया था उन्नीस सौ उन्नीस सौ सत्रह में। और जो इवेंट ये अक्टूबर में हुआ था, और इसी इवेंट को Russia Revolution कहा जाता है। आखिर ऐसा हुआ क्यों, मतलब इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी? और Russia Revolution के पहले Russia में सोशल स्टेटस क्या था, पॉलिटिकल स्टेटस क्या था, मतलब क्या कंडीशन थी सोशल सामाजिक लोगों की और पॉलिटिकल लोगों की, इसके बारे में जानने के लिए मतलब Russia Russia Revolution जब हुआ तो उसके पहले की क्या परिस्थितियाँ थी, उसके बारे में एक बार इस पर नज़र डालते हैं। Russia एम्पायर इन नाइनटीन फोर्टीन, मतलब उन्नीस सौ चौदह तक Russia एम्पायर कितना कितना बड़ा था। उन्नीस सौ चौदह तक सार निकोलस टू Russia का राजा था, मतलब इसी के कंट्रोल में था उन्नीस सौ चौदह तक पूरा Russia. आज जो हम दे, देश देख देखते हैं, जैसे जो मॉस्को के पास लगे हुए हैं, जैसे फिनलैंड है, लातविया है, लिथुआनिया है, इस्टोनिया है, पोलैंड है, यूक्रेन है, बेलारूस है, ये सब पार्ट, ये जो पूरे देश हैं, ये ये पहले Russia के अंडर में आते थे। मतलब आज तो ये अलग देश हैं, ये पहले Russia में ही थे और पूरा पैसिफ पैसिफिक तक कवर था। और आज जो सेंट्रल सेंट्रल एशिया, सेंट्रल एशिया में जॉर्जिया है, अर्मेनिया है, अज़बे अज़रबैजान है, ये देश भी Russia के अंडर में ही आते थे। मतलब बहुत बड़ा था रशी, Russia, आज से भी काफ़ी बड़ा, मतलब जो आज है आज से भी काफ़ी बड़ा था उस टाइम पर। Russia में जो रिलीजियस थी वो ऑर्थोडॉक्स ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन क्रिश्चियन लोग के क्रिश्चियन धर्म के लोग थे, बट इसके अलावा कैथोलिक भी थे, प्रोटेस्ट थे, मुस्लिम थे और बुद्धिस्ट लोग भी थे। ये एक फ़ोटो दी हुई है सार निकोलस की, मतलब ये यही रा, यही राजा था उन्नीस सौ चौदह तक Russia का। और एक Russia का मैप दिया हुआ है, मैप के इतना बड़ा था Russia, Russia एम्पायर पूरा।
इकोनॉमिक एंड सोसाइटी, मतलब Russia की उस टाइम पे इकोनॉमिक इकोनॉमिक और सोसाइटी कैसी थी स्टार्टिंग में, मतलब ट्वेंटी सेंचुरी की स्टार्टिंग में Russia की जो मेजोरिटी पीपल है वो एग्रीकल्चर पर डिपेंड थी, मतलब सिर्फ खेती बाड़ी करती थी। लगभग लगभग 85% जो है Russia की पॉपुलेशन एग्रीकल्चर ही करती थी, <clears throat> जो कि यूरोप का सबसे ज़्यादा था। मतलब यूरोप में इतने ज़्यादा लोग खेती नहीं करते थे, हो सकता पचास फिफ्टी परसेंट के आसपास खेती करते थे। एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है कि जर्मनी और France में लगभग चालीस से पचास परसेंट लोग लोग बागी खेती करते थे, खेती पर डिपेंड थे। और जो यूरोप में है वहाँ पर मार्केट के हिसाब से भी जो माल है रेडी होता था, और Russia इतना ज़्यादा गेहूँ करता था कि वो एक्सपोर्ट भी करता था पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में, मतलब जहाँ जहाँ गेहूँ, मतलब उस टाइम पर Russia एक गेन का गेहूँ का एक बहुत बड़ा एक्सपोर्टर था। उस टाइम पे कुछ लेबर की फ़ोटो दी हुई है कि जो अनप्लीजेंट अनएम्प्लॉयड प्लीजेंट है, मतलब जो अनएम्प्लॉयमेंट लेबर है उसकी एक किचन है जो खाना खा रहे हैं चैरिटेबल ट्रस्ट में, जैसे मतलब मंदिर में भंडारा होता है, लंगर होता है गुरुद्वारे में, तो उस, इसी जगह पर ये खाना खा रहे हैं। मतलब ऐसी कंडीशन थी प्री जो फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था उसके उसके टाइम की पहले की। Industry was found in pocket, इसका मतलब होता है पॉकेट मतलब कि इंडस्ट्री बहुत कम थी, मतलब उस टाइम पे इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं होता Russia का, बहुत कम इंडस्ट्री थी। और जो प्रोमिनेंट इंडस्ट्री थी, मतलब होता है ना किसी हर राज्य में कुछ इंडस्ट्रियल एरिया होते हैं, फेमस होते हैं बहुत ज़्यादा, तो उस टाइम पर सेंट पीटर्सबर्ग एंड मॉस्को ये ज़्यादा फेमस थे इंडस्ट्री के मामले में। और ज़्यादा ज़्यादातर जो काम है वो लेबर वर्क ही होता था, मतलब जो मजदूरी काम करते थे। और इसका जो डेवलपमेंट है 1890 के आसपास से जो मैनी जो फैक्ट्री सेटअप हुई, इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ था हल्का फुल्का, जितनी भी इंडस्ट्री आई थी वो 1890 के दौर में आई थी। और जब Russia का Russia में जब रेलवे लाइन बिछ रही थी, जब ये रेलवे नेटवर्क बढ़ रहा था धीरे धीरे, उसी टाइम पे फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी Russia ने बढ़ा दिया था, मतलब फॉरेन फॉरेन इन्वेस्टमेंट पर भी काम चालू कर दिया था। और तभी की बात है कोयला प्रोडक्शन डबल हो गया था और आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री का जो भी प्रोडक्शन है वो चार गुना हो गया था। क्वार्ट का मतलब होता है फोर, चार गुना। और 1900 के टाइम पर उन्नीस सौ के टाइम पर लगभग लगभग फैक्ट्री और जो काम काम करने वाले लेबर वो लगभग समान हो गए थे। ज़्यादातर जो इंडस्ट्रियल मतलब इंडस्ट्री थी, जो फैक्ट्री थी वो प्राइवेट प्रॉपर्टी, मतलब कोई प्राइवेट थी, बट उन पर जो सुपरवाइज़ करता था, मतलब उन, उनकी जो चेकिंग वगैरह करता था वो एक गवर्नमेंट सुपरवाइज़र होता था, जो बड़ी बड़ी फैक्ट्री में उनके वेजेज वेजेस चेक करता था कि भैया उन्हें कितना वेतन दिया जा रहा है और उनसे कितना घंटे काम करवाया जा रहा है। बट फैक्ट्री इंस्पेक्टर के बाद भी वो कोई रूल वगैरह तोड़ता था तो वो इसको रूल तोड़ने वाले नियमों को रोक नहीं पाते थे। अगर कोई व्यक्ति रूल तोड़ रहा है तो उसको रोक दें, मतलब इतना होने के बाद भी वो रोक नहीं पाते थे।
और जो क्राफ्ट पर्सन है, जो लेबर वर्क है, वो पंद्रह पंद्रह घंटे काम करते थे। अगर कंपेयर करें दस से बारह घंटे में, कहीं बारह घंटे होते थे बट उनसे पंद्रह पंद्रह घंटे काम करवा लिया जाता था। हालांकि उनको अकोमोडेशन वगैरह की व्यवस्था दी जाती थी ले, लेबरों को। वर्कर जो है सोशल ग्रुप में बटे हुए थे। कुछ ऐसे वर्कर थे जो कि विलेज से अभी भी कनेक्ट थे किसी किसी न किसी प्रकार से, किसी के मतलब पेरेंट्स वगैरह हैं, घर वाले हैं, वाइफ है, बच्चे हैं, तो गांव से कनेक्ट थे। कुछ ऐसे थे जो परमानेंट सिटीज़ में आकर ही सेटल हो गए थे, मतलब जहाँ पर वो काम करने आए थे लेबर, वो प्रॉपर वहीं सेटल हो गए थे। और बहुत सारे वर्कर स्किल्स पे, मतलब जिसका जो जो काम था उस पर डिवाइड थे, मतलब जिसको जो काम आता था, जो लेबर थे अपने अपने काम में डिवाइड करते थे। बट एक जो मेटल वर्क का काम करता था सेंट पीटर्सबर्ग में, उसने कहा कि मेटल वर्क के लोग अपने आप को थोड़ा सा बड़े स्तर का मानते हैं, क्योंकि इनकी जो ट्रेनिंग है वो थोड़ी सी टफ ट्रेनिंग होती है और लंबे टाइम के बाद ये स्किल्स पर कमांड कर पाते हैं। और उस टाइम पर महिलाएं लगभग थर्टी वन परसेंट थी जो उन्नीस सौ चौदह में, और इनको पुरुष के मुकाबले इनको कम सैलरी दी जाती थी। और इनकी ड्रेस और जो मैनर है वो भी काफ़ी अलग थे। कुछ लेबरों ने अपने ग्रुप भी बना रखे थे कि जो अनएम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयड लेबर हैं और जो आ, कम तबके के लोग हैं, फाइनेंशियली प्रॉब्लम करते थे, तो उनके लिए, उनकी हेल्प करने के लिए इन्होंने ग्रुप बनाया था। बट ऐसी एसोसिएशन थी बहुत ही कम थी। एक पेंटिंग दी हुई है कि उसमें उस टाइम पर जो बड़े बड़े बंकर होते हैं, बड़े बड़े जो हॉल टाइप में रहते हैं जहाँ पर लेबर वगैरह सोते हैं, तो उसकी एक उसकी ये फ़ोटो दी हुई, मतलब इस कंडीशन में लेबर रहा करते थे, मतलब जिनको अपनी फैमिली के साथ नहीं रह सकते थे। लेबर वर्क जो था वो इत, इत, इतना बटा हुआ था, मतलब जो ग्रुप थे जो डे, डेली वेजेस में काम करते थे वो बटे हुए थे, बट इनके इसके बावजूद भी उनमें यूनिटी थी। किसी प्रकार से किसी लेबर को नौकरी से निकाल दिया जाता था, किसी को हटा दिया, कुछ प्रॉब्लम आ गई तो सब एक साथ उस पर खड़े हो जाते, स्ट्राइक कर देते, हड़ताल कर देते। और ऐसी हड़ताल भी हुई eighteen ninety six ninety seven के दौरान टेक्सटाइल इंडस्ट्री टेक्सटाइल इंडस्ट्री में और मेटल इंडस्ट्री में उन्नीस सौ दो में, मतलब ऐसी कई सारी हड़तालें हुई हैं। थोड़ा कंट्री साइड जो मतलब ग्रामीण इलाकों में जाएं तो जो ज़्यादातर किसान हैं, मतलब वो खेती ही किया करते थे, और जो ज़मीनें हैं वो सिर्फ अमीर वर्ग के लोग लोगों के पास होती थी। मतलब मतलब या तो वो जैसे France में होता था कि जो चर्च के पादरी हैं और जो बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं उन्हीं के पास ज़मीनें होती थी, वैसे ही यहाँ पर भी था कि जो राजा महाराजा से संबंधित रखाते हैं, जो चर्च के जो पादरी हैं उनके पास ज़मीनें होती थी, और पीजेंट और वर्कर आपस में डिवाइडेड थे।
और सभी के सभी किसान किसी न किसी प्रकार से मतलब धार्मिक थे, मतलब धार्मिक रिलीजियस से बहुत <coughs> जुड़े हुए थे। बट फ्यू केसेस को छोड़ दिया जाए और ज़्यादा ज़्यादातर जो किसान हैं वो मतलब अमीर वर्ग के लोगों की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट नहीं करते थे। और जो अमीर लोग उन, उनको पावर पावर और पोजीशन मतलब पॉपुलैरिटी के थ्रू नहीं मिली थी कि मतलब वो समाज के लिए बहुत काम करते हैं, समाज के लिए सेवक हैं, इस इसलिए नहीं हुई थी। वो जो राजा था सार सार निकोलस टू, उसकी सेवा कर करके उसकी उसकी मतलब जी हजूरी करके इतनी पावर और पोजीशन पाई थी। बट जो France में जो Revolution मतलब France के लोगों का और जो सिस्टम था वो Russia के Revolution का सिस्टम था वो अलग था। France के लोग बाग राजा की बहुत रिस्पेक्ट करते थे, कभी कभी उनके लिए भी लड़ते थे, बट Russia में ऐसा नहीं था। Russia के लोग Russia के लोग चाहते थे कि भैया जो अमीर वर्ग के लोग लोगों से ज़मीन लेकर हमें मिल जानी चाहिए, जो आम लोग हैं किसान को आपस में बांट बांट लेनी चाहिए। और कभी कभी जो आम लोग हैं किसान लोग हैं वो रेंट देने से मना कर देते थे। और कभी कभी जो लैंड लॉर्ड मतलब जो आता था हफ्ता वस मतलब वो वसूलने के लिए किराया या फिर जो भी है रेंट वगैरह, तो उसको कभी कभी उसको मर्डर भी कर दिया करते थे, जान से मार दिया करते थे। और 1902 में साउथ Russia में ये लार्ज स्केल पे हो, होने लगा, मतलब उन्होंने रेंट देना ही बंद कर दिया टोटली। और 1905 में ऑल ओवर Russia में सब फैल गया, मतलब रेंट देना ही किसी भी प्रकार से बंद। Russia के जो किसान किसान थे वो थोड़े से अलग थे यू, यूरोप के किसानों से। अगर एक और पॉइंट पॉइंट देखा जाए उनका, यहाँ के जो लोग बाग थे, Russia के लोग बाग थे, उन मतलब वो सारा जो उनका जो कंट्रोल है कम्यून के कम्यून के सिस्टम में रहता था, जो मीर है और जो इनकी ज़मीन है डिवाइड करते थे मतलब फैमिली इंडिविजुअल के हिसाब से, मतलब जिसको जितनी ज़रूरत होती थी उसको ही उतना ही देते थे ये मीर लोग, कमी कम्युनल उन्हें कह, कहते थे। Socialism in Russia 1914 के पहले जितनी भी पार्टी थी Russia में वो सब वो सारी की सारी इलीगल थी। और जो भी व्यक्ति जो भी लोग थे जो कार्ल मैक्स को सपोर्ट किया करते थे, मतलब जो कार्ल मैक्स के थॉट से एग्री थे, उन्होंने मिलकर Russia social democratic worker party बनाई 1898 में। बट ये बट वहाँ की सरकार ने इस पार्टी को लीगल करार नहीं दिया, मतलब इस पार्टी को ने ये नहीं माना कि ये आ, ली, लीगली अथॉरिटी नहीं दी। बट ये पार्टी फिर भी अपना काम करती थी और इस पार्टी ने अपना न्यूज़पेपर भी निकाला और आ, जो भी हड़ताल वगैरह करनी रहती थी, जितने भी लेबर थे वो इस न्यूज़पेपर के थ्रू ही सबको इकट्ठा करती थी और सब, मतलब ये एक बैकबोन था इनकी ग्रुप का।
Russian सोशलिस्ट जो है उनको उनका ऐसा मानना था जो Russia के किसान हैं वो ज़मीन आपस में बांट बांट लेते हैं, तो इसलिए मतलब उनमें जो आ, सोशलिस्ट है वो नेचुरली मतलब वो उनमें इनबिल्ड है। अगर Russia में जो Revolution लाएंगे वो पीजेंट है, मतलब पीजेंट ला सकते हैं, किस किसान ला सकते हैं जो खेती बाड़ी करते हैं, ना कि वर्कर ला सकते हैं। और Russia जो है आने वाले टाइम में जल्दी सोशलिस्ट कंट्री बन जाएगी अगर बाकी कंट्रियों कंट्रियों से कंपेयर किया जाए तो। और सोशलिस्ट जो है Russia के सोशलिस्ट नाइनटीन सेंचुरी में गांव साइड के जो इलाके हैं वहाँ पर भी काफ़ी एक्टिव थे। और 1900 में उन्होंने एक पार्टी भी बनाई, सोशलिस्ट रिवॉल्यूशनरी पार्टी। और पार्टी वो स्ट्रगल करती थी, मतलब इस, इस इसके लिए डिमांड करती थी कि जो अमीरों की ज़मीन है, मतलब वो जो ज़्यादा ज़मीन है जिनके पास, वो ट्रांसफ़र कर दी जाए किसानों को, मतलब वो ज़मीन किसानों को मिलनी चाहिए। जो सोशल डेमोक्रेट्स थे वो इस, इस बात से डिसएग्री थे, मतलब इस बात से एग्री नहीं थे जो रे, रे, किसानों के लिए इतना ज़्यादा कर रहे हैं। और ले, ले, लेनिन नाम के एक व्यक्ति, उनका ऐसा मानना था कि किसानों के अंदर यूनिटी नहीं, यूनिटी की कमी है, आ, कुछ किसान गरीब हैं, कुछ किसान अमीर हैं, कुछ किसान लेबर वर्क करते हैं, कुछ किसान मतलब कैपिटल है, ठीक है, ठीक ठाक है। तो इसमें सोशलिस्ट होना मतलब थोड़ा सा मुश्किल है। ये लेनिन के हिसाब से उनकी डेफिनेशन है, उनके थॉट्स है। पार्टी में आपसी मत मतभेद काफ़ी ज़्यादा थे। जो लेनिन था उनका सम, उसका मानना था कि जो राजा था, जो दमनकारी राजा था, उसको अपने मेंबर पर, पार्टी के मेंबर पर उस पर कंट्रोल करना चाहिए और एक हिसाब से मेंबर होने चाहिए, कितने मेंबर उसकी क्वांटिटी पर पूरा कंट्रोल कंट्रोल होना चाहिए। और बाकी का ऐसा मानना था कि ऐसा नहीं होना चाहिए, बाकी पूरी कंट्रोल, पूरी छूट होनी चाहिए, पूरी पा, पार्टी पर सबके लिए खुली होनी चाहिए, जैसा कि जर्मनी में है। A turbulent time the nineteen hundred five revolution. Turbulent का मतलब होता है एक प्रकार से कहीं उथल पुथल होना। Russia में अभी भी ऑटोक्रेसी थी, जैसे कि यूरोप में ट्वेंटी सेंचुरी के टाइम पे जो पार्लियामेंट्री सिस्टम था, बट Russia में नहीं था। Russia में जो राजा था सार निकोलस, उसी की सरकार थी। और Russia के लोग इस सिस्टम को गिराना चाह रहे थे कि ये जो राजशाही सिस्टम है, राजा का बेटा राजा, रा, फिर उसका बेटा राजा, वो वो ये नहीं चाहते थे। वही उन उनकी भी डिमांड थी कि प्रॉपर एक कॉन्स्टिट्यूशन बने, संविधान बने। जो लोग थे सोशल डेमोक्रेटिक और सोशल रिवॉल्यूशनरी, उन्होंने पीजेंट मतलब जो किसान हैं उनके साथ काम किया और जो वर्कर हैं ले, लेबर वर्क हैं उनको अप, अपने सपोर्ट सपोर्ट में लिया। और 1905 में उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन की डिमांड रखी कि भैया प्रॉपर संविधान होना चाहिए। और इसका साथ उन्हों इसका साथ दिया पोलैंड के जो नेशनलिस्ट थे उन, उन्होंने भी साथ दिया। और जो मुस्लिम मेजोरिटी के एरिया थे, मतलब जहाँ पे मुस्लिम लोग रहते थे, उन्होंने भी इसका पूरा साथ दिया कि कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, राजशाही नहीं होना चाहिए।
1904 का जो समय था वो Russian के जो वर्कर है, मतलब जो लेबर वर्क है, उनके लिए काफ़ी ख़राब साल रहा था वो, क्योंकि जो प्राइस की कीमतें हैं बहुत तेज़ी से बढ़ी थी और सैलरी जो है इनकी, उनकी 20% और कम हो गई थी। और उनके जो एसोसिएशन मेंबर हैं उस पर इनके लोग कुछ लोग बाग जुड़े थे इनकी संस्था से, इन, इनके ग्रुप से। एक बार इनके चार लोगों को, जो असेंबली ऑफ Russian वर्कर है, इनकी असेंबली थी, इनके चार लोगों को नौकरी से निकाल दिया था, <clears throat> मतलब जॉब से निकाल दिया था। फिर इसके ख़िलाफ़ इन्होंने एक्शन लिया था, हड़ताल करी थी। कुछ दिन के बाद एक लाख दस हज़ार वर्कर ने सेंट पीटर्सबर्ग में स्ट्राइक कर दिया, हड़ताल कर दी थी और डिमांड करी थी कि भैया हमारा जो काम है आठ घंटे का हो, बारह बारह घंटे चौदह चौदह घंटे का ना हो, एक प्रॉपर आठ घंटे का टाइम हो और हमारी तनख्वाह बढ़ाई जाए और वर्क कंडीशन में सुधार लाया जाए। मतलब इन्होंने तीन कंडीशन रखी थी, एक आठ घंटे काम करना और अपनी सैलरी बढ़ाना थोड़ी सी और वर्क कंडीशन की इम्प्रूव करना, मतलब थोड़ा सा वर्क की जो कंडीशन है उसको थोड़ा सा अच्छा करना, बेहतर करना। जितने भी वर्कर थे, जो लोग बाग थे, वो फादर ऑफ गैपलोन, मतलब ये इनकी अध्यक्षता से इन्होंने द विंटर पैलेस की तरफ आगे बढ़े। विंटर पैलेस वो था जहाँ पे सार निकोलस, मतलब जो राजा का महल था, उसकी तरफ बढ़े अटैक करने के लिए। फिर उसके जो पुलिस थे, उस, उसकी जो सेना थी, उस सेना ने इन लोग इन लोगों पर जो आ, आ, आगे बढ़े थे राजा के महल पे हमला करने के लिए और आज़ादी की डिमांड करने के लिए, उन मतलब उसकी सेना ने इन, इन पर अटैक कर दिया। इससे क्या हुआ कि सौ वर्कर की डेथ हो गई और तीन सौ तीन सौ वर्कर घायल हो गए। और इस इंसिडेंट को Russia में ब्लडी संडे के नाम से जा, जा, जाना जाता है। मतलब ये एक शुरुआत थी 1905 के Revolution की, मतलब 1905 के Revolution की शुरुआत यहीं से हुई थी। इसके बाद पूरे देश भर में हड़ताल हुई, दे स्कूल, यूनिवर्सिटी, कॉलेज बंद कर दिए गए और सारे जो स्टूडेंट्स थे उन्हों, उन्होंने भी स्कूल जाना बंद कर दिए गए। और जो लॉयर थे, डॉक्टर थे और जो मिडिल क्लास फैमिली से संबंधित रखते थे, उन्होंने एक संस्था की स्थापना की, यूनियन ऑफ यूनियंस, मतलब इस संस्था की स्थापना की और इसके तहत इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की डिमांड की कि भैया प्रॉपर अब संविधान होना चाहिए, राजशाही नहीं चलेगी। जब 1905 में Revolution हो रहा था, जो सार निकोलस था, मतलब Russia Russia का जो राजा था, वो इस सिस्टम के लिए मान गया, जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है वो जो डूमा है, मतलब उस वहाँ पर डूमा कहते हैं, उस सिस्टम के लिए एग्री हो गया था। बट इसके बावजूद भी जो रिवॉल्यूशनरी हैं बड़ी बड़ी संख्या में यू, अपनी यूनियन पर काम करते रहे थे, मतलब उनकी जो यूनियन है वो उसके साथ जुड़े रहे थे। बट 1905 के बाद जो भी आ, कमेटी है और जो यूनियन है, सरकार ने उन्हें इलीगल घोषित कर दिया, मतलब उनको एक प्रकार से मान्यता मान्यता नहीं दी। जो भी संस्थाएं होती हैं उनको सरकार की तरफ से मान्यता प्राप्त दी जाती है, बट यहाँ के जो राजा ने राजा ने इनको इलीगल घोषित कर दिया था और ये अनऑफिशियली काम काम कर रही थी, मतलब अनऑफिशियली एक्टिव थी।
और किसी भी पॉलिटिकल, किसी भी राजनी-, राजनीतिक एक्टिविटी पर रेस्ट्रिक्शन लगा दी थी, सारी बंद कर दी थी। और सार निकोला जो कि राजा था उसने पहला डूमा बनाया था पचहत्तर दिन का और री इलेक्टेड, और सेकंड डूमा बनाया था तीन महीने का। वो किसी भी प्रकार से अपने ऊपर आ, कोई क्वेश्चन, कोई किसी प्रकार कोई रिस्ट्रिक्शन, मतलब पावर में किसी प्रकार प्रकार की कमी नहीं चाहता था। वो चाहता था कि पावर घूम फिर कर मेरे पास आ, मेरे मेरे ही पास आए। उसने जो नियमों में फे, फेर बदल करा और तीसरा डूमा की तैयारी करी, जिसमें उसने मतलब चालाकी से ये कर दिया कि जो रिवॉल्यूशनरी लोग थे उनको ही पूरे से मतलब ग्रुप से बाहर कर दिया। तीसरा जो डूमा था उनको ही बाहर कर दिया। The first world war and Russian empire. 1914 में क्या हुआ, अब युद्ध युद्ध शुरू हो गया। जर्मनी एक एक तरफ था जर्मनी, ऑस्ट्रिया और टर्की, और दूसरी तरफ थे France, ब्रिटेन और Russia. बाद में इनका साथ देने इटली और रो, रोम रोमानिया भी आ गई। और इन ये जो कंट्री हैं, मतलब ये जो देश हैं एशिया, यूरोप के, ये बाहर तक भी फैले हुए थे, मतलब ऑल ओवर वर्ल्ड में फैले हुए थे। और इसीलिए इसी वार को फर्स्ट फर्स्ट वर्ल्ड वार कहा जाता है। शुरू शुरू में Russia को काफ़ी सपोर्ट सपोर्ट मिला। जो सार निकोलस था वहाँ का राजा, वहाँ स्टार्टिंग में काफ़ी सपोर्ट मिला। बाद में जब ये ये युद्ध कंटिन्यू चलने लगा तो सार ने क्या करा कि अपना जो डूमा है, अपना जो सब वो है, कैबिनेट मिनिस्ट्री है, जो मंत्री हैं, उन लोगों से अपना एडवाइस लेना किसी भी प्रकार की बंद कर दी है। और जो इनके प्रति जो आम लोग हैं, जो जर्मनी के प्रति जो इनकी नफ़रत है वो और बढ़ने लगी। और आ, मतलब बढ़ते बढ़ते जो सेंट पीटर्सबर्ग, इसका नाम भी बदलकर इन्होंने पेट्रोग्रेड रख दिया, क्योंकि सेंट पीटर्सबर्ग एक जर्मन नेम था। और जो आ, सार की महारानी थी आ, सरीना अलेक्जेंडर, जो कि जर्मन की मूल निवासी थी, और उनका एक एडवाइज़र था रासपुतिन, मतलब इसको मतलब इन दो के कारण आम लोग बाग भी इन मतलब इनकी राजशाही से और नफ़रत करने लगे थे। और एक पिक्चर दी हुई है वर्ल्ड वार के टाइम पे जो Russia के सिपाही थे, ये उनकी फ़ोटो दी हुई है। फर्स्ट वर्ल्ड वार में जो ईस्टर्न लोग हैं और जो वेस्टर्न लोग हैं वो दो मतलब अलग अलग प्रकार से लड़ रहे थे। और Russia ने 1914 से 1916 के बीच में जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया में अपने कई सारे सिपाही खोए, एक प्रकार से उनकी मतलब वहाँ पे थोड़ा सा डिफीट हो गए थे 1916 से उन्नीस उन्नीस सौ चौदह से और सोलह के बीच में। और उन्नीस सौ सत्रह सत्रह तक लगभग सेवन मिलियन मतलब सत्तर लाख लोग मारे गए थे।
बाद में क्या हुआ, Russia धीरे धीरे पीछे हट हटने लगा और रास्ते में जो खेत मिले, जो इन्हें मतलब बिल्डिंग्स मिली, उनको सारों को डिस्ट्रॉय कर दिया ताकि दुश्मनों की छुपने की जगह ना बच पाए। और इससे क्या हुआ, जो उन्हें डिस्ट्रॉय करा था, बाद में ही Russia में ही तीन लाख लोग रेफ्यूजी बन गए थे। और इससे इससे गवर्नमेंट मतलब सरकार और जो अपना राजा है सार निकोलस, लोग बाग इनसे और नफ़रत करने लगे थे। और सिचुएशन आ गई थी, अब सोल्जर्स भी हैं वो लड़ाई नहीं चाहते थे। वार का जो इम्पैक्ट है वो इंडस्ट्रीज़ पर भी होने लगा। Russia में ऑलरेडी उस टाइम पर इंडस्ट्री कम थी और ऊपर से जो एक बेलाट बेल्टिक सी है, बेल्टिक सी पर और जर्मनी का कंट्रोल कर लिया था। अब क्या हुआ, ट्रांस ट्रांसपोर्टेशन की भी दिक्कत होने होने लगी थी। और जो इंडस्ट्रियल गुड्स हैं वो ज़्यादा Russia की इंडस्ट्रीज़ इक्विपमेंट जल्दी ख़राब होने लगे थे अगर हम कंपेयर करें बाकी यूरोपियन कंट्री से। और 1916 में रेलवे लाइन टूट टूटने लगी थी और जो आ, लोग बाग थे, पुरुष थे, हट्टे कट्टे लोग थे, उनको वार के लिए यूज़ कर लिया गया। लेबर की Russia में शॉर्टेज होने लगी और जो छोटी छोटी दुकानें हैं वो बंद होने लगी, मतलब ख़त्म पर आ गई। और जो गेहूँ वगैरह है वो सप्लायर है वो सिपाहियों के पेट भरने के लिए काम आया। इससे क्या हुआ, जो शहर में और गाँव में इसकी कमी आने लगी गेहूँ की। और 1916 तक ऐसी कंडीशन आ गई थी, 1916 की सर्दियों में रोटी वगैरह लेने जाते थे ब्रेड की शॉप पे तो वहाँ दंगे हो जाते थे, लड़ाई झगड़ा हो जाता था, मतलब उसको लेने के लिए लोग बाग आपस में लड़ने लगते थे। The February Revolution in Petrograd. Petrograd ये मतलब जो नया ना, नामकरण करा था ये वो है। 1917 सर्दियों में जो कैपिटल पेट्रोग्राड है उसकी ये जो हालत थी वो ग्रिम हो गई थी। ग्रिम मतलब होता है थोड़ी सी ख़राब हो जाना, बिगड़ जाना, ऐसी हो गई थी। लोगों ने देखा कि मतलब इसका जो मतलब शहर को ऐसा बना दिया जैसे इंटेंश इंटेंशनली मतलब जानबूझकर शहर का डिवाइड करा गया है। राइट साइड में जो थी मतलब ऐसा लगता था जो नदी जो थी नेवा, उसके साइड में ऐसा लगता था जो क्वार्टर है, वर्कर के क्वार्टर ने जानबूझ के उनकी ख़राब कंडीशन है, मतलब राइट साइड की कंडीशन बहुत अलग थी और लेफ़्ट साइड की कंडीशन बहुत बहुत ज़्यादा ही अलग थी। राइट साइड में थे जो वर्कर थे उनके क्वार्टर थे, उसकी कंडीशन बहुत ख़राब थी, वो एरिया पूरा ख़राब था। और लेफ़्ट साइड की बात बात करें वो पूरा फैशनेबल एरिया था और वहीं पर विंटर पैलेस था। विंटर पैलेस मतलब होता है जो राजा का महल था, ऑफिशियल बिल्डिंग थी। और जो जो डूमा था, मतलब जो जहाँ पे मीटिंग वगैरह होती थी, डूमा भी लेफ़्ट साइड में था। मतलब इतना ज़्यादा डिफरेंस था।
और 1917 में फूड की शॉर्टेज होने लगी थी और मतलब जो लेबर वर्क हैं, जो वर्कर हैं, उनके उन मतलब उनके लिए फूड की शॉर्टेज होने लगी थी। और उसी साल सर्दी भी बहुत ज़्यादा पड़ी, मतलब वहाँ पे हैवी रेनफॉल और ओस वोस गिरने गिरने लगी थी। इसका मतलब होता है गरीबी में आटा गीला का काम हो गया था, ऊपर से खाने की भी शॉर्टेज और ठंड भी ज़्यादा पड़ने लगी। और पार्लियामेंट में पार्लियामेंट्री लोग मतलब जो मेंबर है पार्लियामेंट के, वो चाहते थे कि अभी की सरकार डिसॉल्व ना हो। <clears throat> तो इसीलिए सार निकोलस जो भी लोग थे वो डूमा पर सार निकोलस के अपोजिशन वाले थे, वो इन पार्लियामेंट के लोग इनकी बात को काट रहे थे कि भैया सार निकोलस की सरकार कुछ ना कुछ करके बनी ही रहे। बाईस फरवरी को क्या हुआ कि नदी के किनारे जो फैक्ट्री थी उस, उसको कम्प्लीटली टोटली बंद कर दिया, मतलब परमानेंट बंद कर दिया, ताला लगा दिया। और अगले दिन क्या हुआ, मतलब अब भैया ताला तो लगा दिया, अब इनके वर्कर कहाँ जाएंगे, इनके जो लेबर है उनको उनकी आमदनी क्या होगा इस तो इन लेबरों को सपोर्ट करने के लिए बाकी की जो फिफ्टी फैक्ट्री थी उन उन्हों उन उनके जो लेबर थे उन्होंने स्ट्राइक कर दी, मतलब हड़ताल कर दी। और कई सारी फैक्ट्रियों में महिलाओं ने भी हड़ताल करी। और जिस दिन ये महिलाओं ने हड़ताल करी और उसी दिन को इंटरनेशनल वुमेंस डे के रूप में मनाया जाता है। और आम लोग जो हैं, अब अब जो लोग बाग हैं वो मतलब शहर के बीचों बीच आ गए, जो शहर का जो सेंटर था वहाँ पर वहाँ पर वहाँ पर आकर अपनी बात रखने लगे। बट कोई भी पॉलिटिकल पार्टी किसी भी प्रकार का मूवमेंट नहीं कर रही थी। और लोग बागों ने जो फैशनेबल क्वार्टर थे और जो ऑफिशियल बिल्डिंग थी उनको घेर लिया था। और इतने में ही गवर्नमेंट ने कर्फ्यू कर्फ्यू घोषित कर दी कि भैया फिर गवर्नमेंट ने कर्फ्यू लगा दिया। फिर क्या हुआ, लोग बाग यहाँ वहाँ हुए, फिर बाद में चौबीस पच्चीस तारीख को फिर से वापस इकट्ठा हो गए। लेकिन सरकार ने बोला कि इन पर नज़र रखो, पुलिस से पुलिस से और कैवेलरी का मतलब होता है जो घुड़सवार सैनिक होते हैं, जो राजा महाराजा के सैनिक होते हैं, जो घोड़े पर बैठ के जो सिपाही होते हैं उन्हें कैवेलरी बोलते हैं। कैवेलरी और पुलिस से बोला कि भैया इन पर नज़र रखो, देखो क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं। पच्चीस फरवरी को सरकार ने डूमा को सस्पेंड कर दिया। और जो बाद में पॉलिटिशियन लोग थे उन्होंने इस बात का मतलब इस बात के ख़िलाफ़ थे, इस बात के अगेंस्ट थे। और छब्बीस तारीख को छब्बीस तारीख को लोग बागों ने घेराबंदी कर ली। और सत्ताईस तारीख को जो पुलिस का हेडक्वार्टर था उसको तह उसको मतलब पूरा उनका सामान बिखेर दिया, उनका सामान जो था ऑफिस में एक प्रकार से तोड़ फोड़ की, गाड़ियों की तोड़ फोड़ की। और उन लोगों बागों ने नारे भी लगाए जो ब्रेड मतलब रोटी कपड़ा रोटी कपड़ा बेटर are अपने काम के लिए और डेमोक्रेसी एक प्रकार की आज़ादी के लिए जो संविधान हो कानून हो उस उसके नारे स्टार्ट कर दिए। गवर्नमेंट ने इस सिचुएशन को कंट्रोल करने की कोशिश की कैवेलरी के थ्रू, जो घुड़सवार सैनिक थे उनको भेजा, उनको फायर करने के लिए बोला कि भैया तुम फायरिंग कर दो, लेकिन घुड़सवार सैनिकों ने मना कर दिया। बल्कि उल्टा जब जब गुस्से में इन्होंने क्या करा, अपने ही ऑफिसर को गोली मार दी और वर्कर वर्करों की टीम ज्वाइन कर ली। और उसी शाम को सोल्जर्स ने जहाँ पर ये डूमा था, मतलब जहाँ पर ये बैठक हुई थी डूमा पर, वहाँ पर बिल्डिंग उसी बिल्डिंग में आए, अपनी जो टीम लेकर गैदरिंग हुई, लोग बाग हुई, फिर वहाँ से सोवियत संघ की इन्होंने शुरुआत करी थी। एक फ़ोटो दी हुई है ये डूमा की 1917 के टाइम की। नेक्स्ट डे क्या हुआ कि डेलीगेशन की तरफ से जो सार निकोलस राजा है उससे एक व्यक्ति मिलने गया। मिलिट्री कमांडेंट ने उन्हें एडवाइस दी कि भैया राजगद्दी छोड़ राजगद्दी छोड़ दें। एब्डिकेट का मतलब होता है किसी चीज़ को त्याग देना, छोड़ देना, गिव अप कर देना। तो उसने ये बोला कि क्या छोड़ देना, रा, राजगद्दी छोड़ देना। और दो मार्च को जो इसको छोड़ने के लिए रेडी हो गया। और जो सोवियत के लीडर थे और डूमा के लीडर थे, उन्होंने एक बनाया कि अब भैया प्रोविज़न सरकार रन करेगी और Russia में कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनेगी और इसका जो या जो वोट होगा, मतलब जो बनेगा मंत्री बनेगा, वो एक on the basis of universal adult suffrage, मतलब बिल्कुल प्रॉपर वोटिंग होगी, बिना किसी ऐसा नहीं कि डायरेक्ट किसी को राजा बना दिया, राजा किसी को मंत्री बना दिया। एडल्ट सफरेज का मतलब होता है जैसे इंडिया में अठारह साल के ऊपर का हर व्यक्ति वोट दे सकता है, तो उसको एडल्ट सफरेज कहते हैं। वहाँ पर भी उसने कोई एज फिक्स होगी कि भैया इस एज का व्यक्ति वोट दे सकता है, तो उसके बेसिस पर आ, मंत्री बनाया जाएगा। जो फरवरी में जो ये जो Revolution हुआ था, मतलब ये जो काम हुआ था, आ, मोना, जो मोनार्की राजशाही हटाने का इनका पूरा क्रेडिट पेट्रोग्रेड को जाता है कि मतलब इन्होंने ही ये पूरा काम किया था इसके लिए। आफ्टर फरवरी, अब फरवरी के बाद क्या हुआ, जो आर्मी ऑफिसर थे, जो लैंड ओनर थे, इंडस्ट्रियल थे, ये बहुत पावरफुल लोग थे उस टाइम की, मतलब जब सरकार थी उस टाइम के बहुत पावरफुल लोग थे। बट जो लिबरल थे और जो सोशलिस्ट थे उनका ऐसा मानना था कि proper work toward as elected government, मतलब एक इलेक्टेड गवर्नमेंट होनी चाहिए, सिस्टमेटिक तरीके से चुनाव हो तब सरकार चुनी जाए, पीएम सीएम जो भी मंत्री हैं वो चुने जाएँ। और जो रिस्ट्रिक्शन थी मीटिंग में उनको हटा दी गई, मतलब जो रिस्ट्रिक्शन था कि मीटिंग नहीं कर सकते, गैदरिंग नहीं कर सकते, किसी प्रकार के इकट्ठे नहीं नहीं हो सकते, तो कमेटी नहीं बना सकते, तो इस प्रकार के जो रिस्ट्रिक्शन थे उनको हटा दिए गए। लेकिन स्टार्टिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम आई थी कि जो चुनाव वगैरह जो उनका सिस्टम जो थोड़ा सा तो मतलब हर जगह एक जैसा नहीं था, ऊपर नीचे था। 1917 में बोल्शेविक लीडर जो व्लादिमीर लेनिन है वो Russia वापस लौट आए और उन्होंने मतलब और, और वो ऐसे व्यक्ति हैं जो 1914 से ही ये जो वार चल रहा था, वर्ल्ड वार फर्स्ट चल रहा था, उसका विरोध कर रहे थे। और अब उनका ऐसा मानना था कि सोवियत को अब जो पावर है अपने अपने टेक ओवर कर कर लेनी चाहिए, मतलब पावर को अपने कंट्रोल में कर लेना चाहिए। और उन्होंने ये डिक्लेयर कर दिया कि वार जो हो क्लोज़ हो और जो ज़मीन है किसानों को किसानों में बांट दी जाए और बैंकों का नेशनलाइजेशन हो। बैंकों का नेशनलाइजेशन मतलब बैंकों का राष्ट्रीयकरण हो। ये जो लेनिन ने तीन डिमांड रखी थी, बाद में इसको अप्रैल थीसिस के नाम से जाना जाता है।
और उन्होंने ये आर्गूमेंट भी करी जो बोल्शेविक पार्टी का नाम बदलकर कम्युनिस्ट पार्टी रख देना चाहिए। लेकिन ज़्यादातर जो बोल्शेविक पार्टी के जो कार्यकर्ता थे, लोग बाग थे, वो सरप्राइज़ हो गए इस बात को लेकर। उन्होंने उन्हें ऐसा लगता था कि इतनी जल्दी चेंजेस नहीं आना चाहिए और इतने आ, मतलब ये जो काम हो रहा है इसको नहीं होना चाहिए, जितना स्पीड में जो काम चल रहा है, जो पुरानी गवर्नमेंट है उसको ही आना चाहिए। बट कुछ टाइम बीता तो इनकी जो सोच है, मतलब इनकी सोच इनकी सोच में भी बदलाव आया, इनके एटीट्यूड एटीट्यूड में भी बदलाव आया। फिर गर्मियों में जो वर्कर का मूवमेंट था वो और फैल गया, मतलब जो उन्होंने आंदोलन करा था और फैल गया। अब इंडस्ट्री में जो है कमेटी बनने लगी और मतलब उनकी जो कमेटी बनने लगी। अब अब इनका ये था कि सर जो लेबर वर्क हैं जो अपने सीनियर्स से क्वेश्चन भी कर सकते थे, जो जो कमेटी है कि भैया वो कामकाज कैसा कर रहे हैं। <clears throat> और सोल्जर्स की भी कमेटी, सोल्जर्स की भी जो कमेटी है आर्मी में वो भी बनने लगी। और जून में जून में 500 सोवियत, मतलब 500 सोवियत को भेजा था जो Russia कांग्रेस को रिप्रेजेंट करें सोवियत में। इससे क्या हुआ, जो जो उस टाइम की सरकार थी वो वीक वीक पड़ने लगी और इनकी जो सरकार है जो मतलब लेबर लोगों ने बनाई थी, इनकी सरकार स्ट्रॉन्ग बनने लगी। इससे क्या हुआ, जो पुरानी पुरानी सरकार पुरानी सरकार और सख्त हो गई। इनको इनको मतलब इनको इनकी जब पावर देखा तो जो सरकार ऑलरेडी थी वो सख्त हो गई। तो इसने इसने क्या करा कि जो मांग थी कि भैया जो अब जो फैक्ट्री सरकार सरकार चला रही है वो लेबरों के हिसाब से चले, तो इसको रुकवाने की कोशिश करी और इनके जो लीडर हैं उनको अरेस्ट करने की कोशिश करी। बाद में क्या हुआ कि इनके जो आ, कई सारे लीडरों को या तो इन्हें आ, भागना पड़ा या कहीं छुपना पड़ा था। एक फ़ोटो दी, दी हुई है लेनिन लेनिन की, जो अप्रैल 1917 की, जो अपने मतलब वर्करों को एड्रेस कर रहे हैं, एक प्रकार से उन्हें समझा रहे हैं। आसपास के जो इलाके थे, कंट्री साइड के जो गांव, वो गांव ग्रामीण इलाके थे, वहाँ के लोगों ने क्या करा कि अब दबाव बनाना शुरू कर दिया कि भैया जो ज़मीन का ज़मीन का वितरण स्टार्ट किया जाए, मतलब ज़मीन बांट दी जाए। और इसके लिए प्रॉपर कमेटी भी बना दी गई, लैंड कमेटी, ज़मीनी कमेटी बना दी गई कि जिसकी डिमांड कर रहे थे कि ज़मीन को आपस में बांटें। और इससे इनकरेज होकर जो सोशलिस्ट रिवॉल्यूशनरी उन और उन्होंने क्या करा, जुलाई से लेकर सितंबर 1917 तक कई सारी ज़मीनों पर उन्होंने कब्ज़ा भी कर लिया था। एक फ़ोटो भी दी हुई है ये उन्नीस जुलाई 1917 के बीच में जब आर्मी और जो क्रांतिकारी थे उनके बीच में गोला गोलाबारी भी हुई, जो लड़ाई झगड़ा हुआ है उसकी एक फ़ोटो दी फ़ोटो है ये।
The revolution of October 1970। अब जो आ, सरकार और जो लोग बाग हैं उनके बीच में तनाव धीरे धीरे बढ़ने लगा और लेनिन को लगा कि अब जो सरकार है वो अब मतलब तानाशाही पे आ सकती है, अब मतलब तानाशाही उतर सकती है। उनके बीच में आपसी मतभेद इतने हो गए थे कि लेनिन ने एक गैस करा कि अब वो आ, सरकार जो है ता, तानाशाही करेगी। और सितंबर में उन्होंने सरकार के ख़िलाफ़ दोबारा से अपराइजिंग करने का सोचा था। अपराइज एक प्रकार से सरकार के ख़िलाफ़ जाना। बोल्शेविक के सपोर्टर थे उन्होंने आर्मी और सोवियत में फैक्ट्री में लोगों को सबको इकट्ठा करना स्टार्ट कर दिया। वहाँ पे लोग बाग सब इकट्ठे हुए। 16 अक्टूबर 1917 को लेनिन ने जो पेट्रो पेट्रोग्रेड सेवियन है और बोल्शेविक पार्टी है उन्हें इस बात से एग्री कर लिए कि वो अपनी सत्ता मतलब एक प्रकार से गवर्नमेंट को, सरकार को अपने कब्ज़े में ले ले, सत्ता हासिल कर लें। इसके लिए उन्होंने मिलिट्री रिवॉल्यूशनरी कमेटी भी बनाई इस इस काम के लिए कि सत्ता को कैसे हासिल करना है। बट उन्होंने किसी भी प्रकार से इस डेट को रिवील नहीं करा, और डेट को सीक्रेट ही रखा कि भाई ये काम, इस काम को किस दिन अंजाम देना है। 24 अक्टूबर को विद्रोह शुरू हो, हो गया था। और जो प्राइम प्राइम मिनिस्टर था केरेंस्की, उसने अपने सिपाहियों को साथ सिपाहियों को लेकर उसने अपना शहर छोड़ दिया था। और इसके साथ जो कुछ वफादार सैनिक थे, इसने कहा था कि हम भैया इसकी देखभाल करेंगे, जो जो सरकार सरकार के टेलीफोन है, टेलीफोन ऑफिस है, उसको ही रक्षा करेंगे और जो विंटर पैलेस है उसको उसको हम प्रोटेक्ट करेंगे। बस इत, इतने में ही क्या हुआ था कि जो मिलिट्री रिवॉल्यूशन कमेटी थी, जो क्रांतिकारी लोग थे, उन्होंने इन पर ढाबा बोल दिया और ये घोषणा कर दी कि भैया सारे ऑफिसों को घेराबंदी कर लो, अपने कब्ज़े में ले लो और सारे मिनिस्टर्स को अरेस्ट कर लो। कुछ आ, कुछ दिन के बाद विंटर पैलेस में जो राजा का महल था विंटर पैलेस, उसने मतलब ऑरोरा नाम की एक वो ऑरोरा से इन्होंने गोलाबारी शुरू कर दी, जो इनकी तोप थी या मशीन थी जो भी था, इससे उन्होंने क्या करा, उस वहाँ पर गोलाबारी स्टार्ट कर दी। और जो मिलिट्री के पॉइंट थे, मतलब जो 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 मिलिट्री मिलिट्री ट्रूप एरिए थे, क्रांतिकारी लोगों ने उन एरियो को अपने कंट्रोल में कर लिया था। और रात होते होते मतलब काफ़ी काफ़ी सारी शहर, मतलब पूरा ऑलमोस्ट पूरा शहर क्रांतिकारी लोगों ने अपने कंट्रोल में कर लिया था। और जो मिनिस्टर मिनिस्टर लोग थे, जो हेड लोग थे, उन्होंने अपने आप को सरेंडर कर दिया, मतलब वो गिरफ्तार हो गए, मतलब इतने पावर पावर में आ गए थे क्रांतिकारी लोग।
उसके बाद ऑल Russia कांग्रेस का, ऑल Russia कांग्रेस हो गई, मतलब इनकी फिर मीटिंग हुई पेट्रोग्रेड में। फिर कई सारे लोगों ने बोल्शेविक ने जो एक्शन लिया था, उन उनकी जो रणनीति थी, जो प्लानिंग थी, जिस तरीके से वो काम कर रहे थे, कई सारे लोगों ने इनका सपोर्ट करा कि यार हाँ बढ़िया है, आप सही आप सही तरीके से काम कर रहे हो। और बाकी शहरों में भी अपराइजिंग मतलब विद्रोह स्टार्ट हो गया, चलने लगा। मॉस्को में ज़्यादा हुआ था, बट दिसंबर तक बोल्शेविक ने पूरे मॉस्को और पेट, पेट्रो पेट्रोग्रेड एरिया पर अपना कब्जा कर लिया था। ये एक फ़ोटो दी हुई है उस टाइम की, जो लेफ़्ट में ले, लेनिन है और राइट में रो रॉट्सकी, मतलब यहाँ पे राइट में रॉट्सकी और ये है लेनिन।